प्रणाम प्रशिवर गल्यान हो यह वक मुझे प्रणाम श्रवन है श्रवन कुबार है सुन्दर है श्रवन मुझे प्यास लगी है क्या बात है मुनिश्ट आपके वस्त तो आपका परिशे देते हैं पराइं तु आपकी शस्तों से आपका परिशे समझ में नहीं आता तुम मुझे मेरे वस्तर देखकर मुनी कह रहे हो ऊपान तु मेरा इदनुश मेरा पर्शू यह तो मुझे मुनी सिद्द नहीं करते उच्चकुल का तो सिद्ध करते हैं उच्चकुल? मेरा कर्म जाने बिना ही केवल मुझे देख करे तुमने मुझे उच्चकुल का सिद्ध कर दिया आप अवश्य किसी श्रिश रिशी की संतान है परन्तु मैं मैं एक वैश मुनी और छोटी जाती की माता की संतान हो श्रवन तुम्हें अपनी माता को छोटी जाती का कहते हुए लज्जा आनी चाहिए माता तो माता होती है जो पूजनी होती है व्यक्ति की पहचान उसके कर्म से होती है श्रवन जन्म से तो सवी शूत्र होते है जन्मना जायते शूत्राहा संस्कारात विजूद चिते श्माखरे मैं तु आपका विजार करके कह राथ है मेरे हाथे से जल लेकर श्रावाण वायू हर श्रेणी के व्यक्ति को चू कर आती है और हर श्रेणी के लोग उसी वायू से अपनी श्वास भर लेते हैं शीतलता प्राप्त करते हैं सूर्य की किरने भी सभी के लिए समान होती है श्रावण मेरा आर्थ समझ रहा हो ना लाओ मुझे जल दो मैं बहुत प्यासा हूँ मुझे अपना परिचे दे बड़ी क्रपा होगी क्योंकि आज से आप मेरे आदर्श है श्रावण मैरेशी चमदगनी और माता रेडुका का पुत्र पर शुराम हूँ जन्म से तो बड़ा मनों किन्तो कर्म से मुझे ख्षत्रिय बनना पड़ा भकवान परशुराम अहुप भाग के मेरे जो मुझे आपके दर्शन हुए एक दिर्ख स्वयम चलकर मेरे पास आ गया मैं तुम्हारा तात्पर यह नहीं समझा मैं अपने अंधे माता पिता को तिर्थो की यात्रा कराने निकला हूँ वो जो बैठे है मेरे माता पिता है परव तुम्हें वहां को इराथ्या अन्य वाहन दिखाए नहीं दे राश्रावन जिसमें मैं बहुत साधारन व्यक्ति हूँ मेरे पास रतादी साधन नहीं है किन्तु माता पिता की इच्छा को पूरा करना हर संदान का धर्मभी है एवं करता विभी इसलिए इन दोनों को कादो बोठाए तीर्थों की याधा करने निकला हूँ श्रावन कुमार तुम धन्य हो तुम धन्य हो तुमारे दर्शन करने के उपरांद अपने माता पिता का परमभग्त होने का मेरा आंकार तो चूर चूर होगे मुझे अपने चरण स्पर्श करें नई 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 आप मुझे आपका भागी ना बनाए आपका यश तो पूरे संसार में सूरे किरण की भादी फ्यल चुका है अब चलिए चलकर मेरे माता पिता को दर्शन देकर धन्य कीजिए श्रवण मैं भी उन माता पिता का दर्शन करके धन्य होना चाहता हूँ जिन्होंने तुम जैसे पुत्र को जन्म दिया चलो चलिए माता पिता श्री बगवान पर्शुराम बदा रहे हमारे दन्यबाद ए बगवान पर्शुराम हमें अपने चलन चुहने दिजी नहीं माता चलन स्पर्श तो मुझे आपके करने चाहिए ए माता मैं आपके पुत्र से मिलकर दन्य हो गया आपके इस पर्श मात्र से हमें मोक्ष मिल गया नहीं माता आपके दर्शनों से मुझे सन्यास प्राब्द हो गया इस संसार में इससे अच्छा द्रश और कोई होई नहीं सकता कि एक पुत्र के कंधों पर माता पिता तीर्थ यात्रा कर ले माता जब तक पुत्र धर्म की मयादा रहेगी तुम्हारा नाम अमर रहेगा आई श्मान पामाद आई श्मान पामाद